आज हम बात करेंगे महंगाई की और बेरोज़गारी की। बेरोज़गारी का आलम यह है कि देश से कई सारी फैक्ट्रियां जो है लगातार मह घाटे की वजह से बंद हो रही हैं, तो वहीं बात करेंगे महंगाई की तो जनता त्राही त्राही है। हम बात करेंगे एक युवा से, मेहंदी हसन हमारे साथ युवा हैं, इनकी हम पहले तो राय जानेंगे। आखिर देश के अंदर मेहंदी हसन क्या राय है आपकी, जो फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, अभी फोर्ड कंपनी भी बंद हुई है, जो है उसने हाथ खींच लिया है, बहुत लोग बेरोजगार हुए हैं। मोदी जी जी, जी रोजगार देने की बात करते हैं, रोजगार तो दिख नहीं रहा।
हम्म, भाई साहब, रोजगारी की ये बात है कि आज हमारे देश का वो हाल है कि गरीब आदमी अपने विकास को एकदम भूल चुका है। देश में जो इस टाइम महंगाई इस आलम में है कि आसमान छू रही है, अमीर अमीर होता जा रहा है, गरीब गरीब होता जा रहा है। और हमारे मोदी जी ने ये कहा था कि हमारी सरकार बनेगी तो हम तीन लाख युवाओं को रोज़गार देंगे। आज वो रोज़गार के नाम से बिल्कुल भूल चुके हैं रोज़गार को, और रोज़गार जो है हमारे देश का उजड़ चुका है। जो हमारे देश में विदेशी कंपनियां थीं, फोर्ड कंपनी को देख लो, आज वो कंपनी बंद करके विदेश वापस जा चुकी है, उसमें चालीस हज़ार बेरोज़गार हो चुके हैं। आज हमारे उत्तराखंड में कितना बड़ा सिडकुल चलता था, उसमें कम से कम पचास से ज़्यादा फैक्ट्रियां बंद हो चुकी हैं इस महंगाई के खातिर। तेल, चीनी और दालें आसमान छू रही हैं। एक आम आदमी दो ढाई सौ कमाने वाला, एक एक आम आदमी दो ढाई सौ कमाने वाला क्या दो दो सौ बीस रुपये किलो का तेल खाएगा क्या? एक सौ दस रुपये लीटर का पेट्रोल लेगा? तीन सौ वाला सिलेंडर, चार सौ वाला सिलेंडर आज साढ़े नौ सौ का हो रहा है और सब्सिडी भी ख़त्म होती जा रही है। वो कहते नहीं है गरीब की जाति किसान होती है और धरती माँ का सीना चीन चीर के किसान अन्न पैदा करता है। आज वही किसान हमारी इंडिया में भूखा मर रहा है और आज हमारी माँ बहनें बुजुर्ग बच्चे आज रोडों पे पड़े हैं।
बहुत सारा देखिए सवाल किसानों की तुमने बात की तो तुमसे एक सवाल मैं करता हूँ किसानों के लिए। किसानों का लगातार धरना प्रदर्शन जारी है, किसान लगातार परेशान रहता है भूखमरी के कगार पे आपके कहने का। अगर बात करें हम किसान की, आखिर किसानों के लिए क्यों सरकारें नहीं सोचती, क्यों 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 सरकार किसानों के हित में काम नहीं करती? अगर काम करती है तो दिखाए। आज किसान जो है अपनी फसल बोता नुकसान होता है उसको, लगातार वो पल पल मरता है, मगर वो देश का भला करने के लिए, देश को अन्न खिलाने के लिए फिर भी वो घाटे में जो है अन्न पैदा करता है।
आज हमारे देश में ये हाल हो चुका है कि चंद लोग हमारे देश को कैप्चर कर रखा है। आज हमारा जो युवा है, जो हमारा किसान है, वो चंद लोगों की कठपुतली बन चुका है। आज हमारी जो सरकार है, हिंदुस्तान की सरकार है, वो हमारे दो लोगों के हाथों में गुलाम पड़ी है और मीडिया बिक चुकी है।
हमारा देश कृषि प्रधान देश है, इसको प्रधान कृषि प्रधान देश कहा जाता है। खाली कहा ही जाता है कि ज़मीनी हकीकत
ये ज़मीनी हकीकत पे है। हम देश से लेके विदेश तक हमारे चर्चे होते हैं। हम पूरे यूरोप से लेके अमेरिका, गल्फ, पूरी दुनिया में आज हमारा नाम चलता है। राइस से लेके पेड़ी तक और हमारा ये खनन अनन जितना भी है आज हमारे इंडिया से ही सब कुछ हम दूसरे देशों को सप्लाई करते हैं। इस कारण कि चंद लोग हमारे देश को कैप्चर कर चुके हैं और हमारे देश में इतना बुरा हाल हो चुका है बेरोजगारी का कि आज एक आम आदमी बिल्कुल इस इस कगार पे है कि वो एक रात का, एक टाइम का खाना खाने के चक्कर में दर दर।
खाना भी नहीं खा पाता है एक रात का ये हालात हैं आज आज की जनरेशन के हिसाब से। अ, लगता है कि देखिए बेरोज़गारी इतनी पनप चुकी है, महंगाई इतनी पनप चुकी है कि लोग त्राई त्राई हैं, जिसकी वजह से कई किसानों ने तो मौत जो है आत्महत्या भी कर ली और कई सारे भूखे ही लोग मर जाते हैं। ये देश का हमारे हालात है। आज भी हमारे देश में ये हालात हैं कि कूड़े से रोजगार रोज़गार लोग जो है चुनते हैं, रोज़ी रोटी कमाते हैं। आज जो जिस गंदगी वाले कूड़े से कोई गुजरना पसंद नहीं करेगा, वहाँ पर नन्हे नन्हे मासूम बच्चे आज उस कूड़े से अपना रोज़गार तलाशते हैं। ये हालात हैं। ये कहते हैं हमारे दे, देश के प्रधानमंत्री के पढ़ेगा इंडिया बढ़ेगा इंडिया, तो ये कौन सा इंडिया है जहाँ पर महंगाई त्राई त्राई। आप बताइए, नाम बताइए अपना।
सरदार निर्मल सिंह बाजवा। मैं ये कहना चाहता हूँ जो महंगाई इतनी बढ़ गई है इस पे कोई <clears throat> इस पे कोई इस पे कोई बस और हाँ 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 जी।
महंगाई आखिर बड़ी है, आप आप जानते हो कि किसान हो आप, किस क्या लगता है आपको, कितनी लागत से आप फसल बोते हो और फिर नुकसान कैसे होता है?
ऐसा है ना सारी चीज़ें जो हैं इसमें लगाई जाती हैं जैसे खाद है पानी है जो भी है सब लगाने के बाद भी पूरे रेट नहीं मिलते हैं।
क्या क्या उम्मीदें होती हैं आपको जब फसल बोते हो और आप फसल आने से क्या उम्मीदें होती हैं और उसके बाद जब नुकसान होता है तो क्या लगता है?
<clears throat> जब नुकसान होता है तो उसमें सबको यही लगता है कि बहुत मेहनत करी है तो हमें कुछ इसका फल नहीं मिला।
अच्छा ये बताइए, हालात क्या है देश में? फोर्ड कंपनी जो है बंद हुई है, पता होगा आपको, जानकारी होगी, कई हज़ार लोगों की नौकरी जो है गई है, गवाई है। क्या क्या मोदी जी ने लोगों को रोज़गार दिया है, नो, नौकरी दी है लोगों को?
ना नहीं दी है नौकरी ना बेरोजगार दिया है और इसलिए वो अब कंपनियाँ बंद होती जा रही हैं।
इसका कारण क्या है, क्यों बंद हो रही कंपनियाँ?
महंगाई महंगाई है इसलिए बंद हो रही हैं।
अच्छा, आप तो आम आदमी पार्टी के नेता हो, आपकी सरकार अगर बना दी जाए यूपी में तो क्या होगा आलम?
हमारी सरकार अगर बन जाएगी तो विकास तेज़ी से घूमेगा और अच्छे अच्छे काम होंगे जैसे बिजली 200 यूनिट तक फ्री होगी और आ, मतलब इसमें बहुत ज़्यादा सहूलतें मिलेंगी।
आप कैसे किसान हो? कई सारे किसान तो जो है लगातार बॉर्डर में जा रहे हैं, आप उनके साथ क्यों नहीं हो?
नहीं हम भी गए हैं बॉर्डरों के साथ वहाँ जहाँ किसान जाते हैं तो हम भी जाते हैं तो वहाँ जो भी किसान बैठते हैं जो भी वो अपनी मांगे वहाँ आगे रखते हैं तो उनकी मांगे नहीं मानी जाती।
दर्द है आपके अंदर जो इस समय हालात हैं देश के अंदर?
बिल्कुल दर्द है।
आपके ही बिलासपुर में एक किसान ने भी फसल अपनी खड़ी फसल पे ट्रैक्टर दौड़ा दिया, पता है आपको क्यों दौड़ाया?
हाँ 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 पता है वो वो इसलिए तोड़ाया कि उसने सारे खर्चे करे थे फसल के ऊपर और फसल इसलिए जोत दी कि बरसात हुई नहीं और डीजल महंगा था और महंगाई के तौर पर उन्हें अपनी जोत दी।
आप क्या कहोगे किसान
किसान आज हमारे आज हमारे देश में किसान का वो हाल हो चुका है कि हमें सरकार रेट देती है उन्नीस सौ पिछहत्तर रुपये का, मगर चंद दलालों ने हमारे देश को कैप्चर कर रखा है। और जैसे अडानी और अंबानी, आज उनके जगह जगह गोडाउन बन रहे हैं। आज देख लो अनाज मंडियों में किसानों को दाम दिया है, क्योंकि सरकार कहती है आपको उन्नीस सौ पिछहत्तर का रेट दिया जाएगा, मगर नहीं, उस जगह पे हमारे किसान भाइयों को सिर्फ रेट मिलता है सत्रह सौ रुपये का। क्या कारण कि जो बीच के दलाल हैं उन्हें इतनी रिश्वत देना पड़ती है कि वो हमारा हमारे किसान भाइयों को पूरा रेट मिल ही नहीं पाता है। हमारा किसानों को नुकसान हो रहा है, दवाई, पेस्टिसाइड सारी महंगी।
किसान किसानों को नुकसान होता रहा। इसको इसको तो किसान हालांकि नहीं देखता। देखिए, बड़ी बात आपको हम बता दें, बड़ी बात यह है क्या अगर कोई व्यक्ति यानी मैं अगर कोई अपना रोज़गार चालू करता हूँ, कोई प्रोडक्ट बनाता हूँ, तो उसकी कीमत मैं तय करूँगा। मगर सरकार की बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण ये बात है कि अगर किसान अनाज पैदा करता है तो सरकार उसके रेट तय करती है। ये नाइंसाफ़ी है, इसमें बदलाव होना चाहिए। हालांकि जिस तरीके से ये कृषि काले कानून बनाए हैं, इसका किसान विरोध तो कर रहे हैं, मगर कहीं ना कहीं सरकार किसान के हित के बारे में सोचे तो आज किसान सड़कों पे नहीं होते। लगातार किसान अपना जो विरोध है वो कायम कर रहे हैं। तो यही वजह है कि किसान भारतीय जनता पार्टी की सरकार से नाराज़ हैं। वीडियो जर्नलिस्ट नाजिम के साथ Affan Ahmad, Q TV Bharat, Uttar Pradesh, Uttarakhand.